हेलो एवरीवन, आज की हमारी रेसिपी है थ्रेडेड Crispy Bites, जो बड़े छोटे सभी इंजॉय करते। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सब में पहले हम लेंगे बोनलेस चिकन, जिसे हमने बाइट साइज पीसेस में कट कर लिया है। अभी इसे मैरिनेट कर लेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून तंदूरी मसाला, 2 teaspoon red chilli powder, 1 teaspoon ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून धनिया powder, 3/4 teaspoon black pepper powder, half teaspoon garam masala powder, salt as per taste. इसमें हम ऐड करेंगे लेमन जूस, जो है around one and half to 2 tablespoon, 1 egg. यहाँ पे आप 2 एग्स ऐड कर सकते हैं, हमने 1 एग बाद में ऐड किया है। अभी हम ऐड करेंगे वन एंड हाफ टी स्पून मैदा and one and half teaspoon cornflour, 1 tablespoon ginger garlic भर के डालना है। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम हाफ एन आवर के लिए मैरिनेट कर लेंगे। अगर आप चिकन की स्ट्रिप्स रखना चाहें तो आप वैसे भी कट कर सकते। चिकन मैरिनेशन के पहले उसका जो एक्सेस वाटर है वो डिस्कार्ड कर ले। चिकन अच्छी ड्राई होनी चाहिए और इन केस अगर मैरिनेशन के बाद बहुत ज़्यादा पानी छूट जाता है चिकन का, तो आप उसमें थोड़ा मैदा एंड कॉर्नफ्लावर इक्वल प्रोपोर्शन में ऐड कर सकते हैं। हमने समोसे के पत्ती को पतले स्ट्रिप्स में कट कर लिया है। उसमें हम ऐड करेंगे 2 टीस्पून कॉर्नफ्लावर और इसे हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करते वक्त हम स्ट्रिप्स को भी सेपरेट करते रहेंगे ताकि स्ट्रिप्स एकदम खुली खुली हो। और इन केस कई बार ऐसा होता है डिफ्रॉस्ट होने के बाद उसमें मॉइस्चर ज़्यादा रहता है, तो आप उसमें 1 टीस्पून और कॉर्नफ्लावर ऐड कर सकते हैं। इससे जो है आपकी स्ट्रिप्स भी छुटी रहेंगी एंड क्रिस्प बनेंगी। यहाँ पे हमने 1 एग ऐड किया है, जो हमने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि हम बाद में ऐड करेंगे, बट आप इनिशियली भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इंडिविजुअल पीसेस लेंगे चिकन के एंड उसे थ्रेड्स पे रखेंगे। इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। कोट करते वक्त इसे अच्छे से प्रेस करना है ताकि स्ट्रिप्स इंटैक्ट रहे। यहाँ पे हमने एक ट्रे में बटर पेपर रख के उसके ऊपर सारे ये चिकन हमारे अरेंज कर लिए हैं। ये एक स्लॉट अरेंज हुआ है और अभी हम इसे फ्रीज़र में रखेंगे। बटर पेपर यूज़ करने से क्या होता है, जब हम फ्रीज़ करते हैं तो वो इजीली निकल जाता है। कुछ भी हो आपका फ्रीज़र आइटम, कबाब हो या चिकन हो, एनीथिंग, वो स्टिक नहीं होता है डिश को डायरेक्टली, तो उससे, अ, it becomes easy to remove और हम इसे एक फ्रीज़र बैग में इजीली ऐड कर सकते हैं।
ये फ्रीज़ होने के बाद हमने इसे फ्रीज़र बैग में अरेंज कर लिया है। अभी आते हैं हम फ्राइंग की तरफ़। ऑयल हमने हीट कर लिया है तो ऑयल अच्छे हीट करना है, उसके बाद हम इसे मीडियम टेम्परेचर पे शिफ्ट करेंगे ताकि चिकन भी हमारे अंदर से कुक हो जाए और बाहर से भी हमें इसे गोल्डन कलर चाहिए, बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं होना चाहिए। हाई फ्लेम पे करने से बाहर से तो हमारा डार्क हो जाएगा, बट अंदर से हमें चिकन कच्ची रहेंगी। एक साइड ऑलमोस्ट फोर मिनट्स लगेंगे कुक होने, उसके बाद इसे टर्न कर लेंगे विदाउट डिस्टर्ब किए। इंडिविजुअल पीसेस टर्न करना है एंड then again इसे ऑलमोस्ट फोर मिनट्स कुक होने देंगे एंड then फिर इसे वन मिनट के लिए हाई फ्लेम करके निकाल के हम सर्व कर लेंगे। इसे आप चटनी या केचप किसी के भी साथ सर्व कर सकते। ये बहुत इजी है बनाना, क्रिस्पी है, क्रंची है और मज़ेदार है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी तो do like, share and subscribe. Thank you, bye.